नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हम बात करेंगे मीन राशि वाले जातकों के लिए 15 जून सोमवार का दिन कैसा रहेगा। व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही आपको बताएंगे कि इस दौरान आपको कौन सी सावधानियां बरतनी आवश्यक होंगी तथा किस प्रकार के कार्यों को करना आपके लिए शुभ रहेगा और कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान या स्वीकृति में बढ़ोतरी हो सकेंगी। आप अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर सकोगे। इसके लिए क्या करें क्या ना करें, क्या कहते हैं आपके सितारे, आपका लकी कलर लकी नंबर कौन सा रहने वाला है और आपको बताएंगे किस प्रकार से समाज में आप अपनी अलग छवि अलग पहचान बना सकते हैं। समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं आपको बताएंगे। आपको कौन से किस प्रकार के कर्मों को करने से आपके आर्थिक स्थितियों में सुधार होगा और पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियां किस प्रकार से आपकी दूर होंगी, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि मीन राशि वाले जातकों के लिए यह समय काफ़ी शुभ रहेगा। आप धार्मिक विचार वाले होंगे और कुछ पवित्र कर्म भी कर सकते हैं जिसके लिए आपके सामाजिक लोकप्रियता में बढ़ोतरी होंगी। आपका पारिवारिक जीवन भी आनंदित रहेगा। आप मानसिक रूप से काफ़ी शांत रहेंगे और दूसरों के लिए काफ़ी मददगार होंगे। लोग इसके लिए आपका बहुत सम्मान करने वाले हैं और आप अपने जीवन में कई प्रकार के दुख और कई प्रकार की मुसीबतों से इस वक्त गुजर रहे हैं। आपको आपके जीवन में जल्दी ही सुखों की प्राप्ति होंगी और आपके वैवाहिक जीवन में भी आपको आपके संकटों का और आपके बीच जो भी मतभेद या समस्याएं हैं उनसे आप छुटकारा पा सकोगे। आप अपने आत्मविश्वास को बढ़ाने की विशेष कोशिश कर सकते हैं और सहकर्मियों से पूर्ण सहयोग भी प्राप्त कर सकते हैं। आप नया उद्योग शुरू करने में भी काफ़ी सफल हो सकते हैं। मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि उद्योग, व्यवसाय, व्यापार में आपको लाभ कमाने के बेहतरीन मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आर्थिक स्तर में तेजी से वृद्धि होंगी और आपकी कुछ पोषित इच्छाएं भी पूरी होंगी। आपके व्यापार में आ रही बाधाएं, आ रही अड़चनें दूर हो सकती हैं। और यदि आप नौकरी पेशा वाले हैं और या आप व्यापारी हैं, विद्यार्थी हैं या फिर आप बेरोजगार हैं और अगर आप अपने आर्थिक स्थितियों को सुधारने के लिए सहयोग लेने के लिए इच्छुक हैं, कामकाज को पूरा करने के लिए अगर आपको सहयोग मदद की आवश्यकता है तो आपके आपके वरिष्ठ अधिकारी आपके हर संभव सहायता कर सकते हैं।
आपको माता पिता, भाई बहनों, पार्टियों या फिर आपके आस पड़ोस के लोगों के द्वारा आपको मदद की प्राप्ति हो सकती है। साझेदार आपका भरपूर समर्थन करेंगे और आप आर्थिक लाभ भी प्राप्त करने के अवसरों की प्राप्ति कर सकते हैं। अगर आप अपने जीवन में व्यापार व्यापार हैं, कारोबार हैं और साझेदार में अगर अपने व्यापार व्यवसाय का प्रारंभ किया है तो आपको निश्चित तौर पर लाभ मिलेंगे और आप कुछ नए परिचितों द्वारा धोखा खा सकते हैं। ऐसे में अगर आपको नए परिचितों द्वारा धोखा खाने से बचना है तो आपको अपने विकल्पों को, आपको अपने समझदारियों को या आपको अपने जीवन में भविष्य के लिए उठाए गए कदमों को समझदारी से चुनने का प्रयास करने होंगे। पारिवारिक जीवन भी आपका काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन आपको अपनी स्थितियों को संतुलन करने के लिए प्रयास करने होंगे। आपको अपनी स्थितियों को चतुराई से निपटने होंगे। आपको अपनी स्थितियों को नियंत्रण में करनी होंगी और मन की शांति भी प्राप्ति करनी होंगी। कुल मिलाकर आपको व्यक्तिगत और मौद्रिक मामलों में संतुलन बनाने का प्रयास भी आपको अवश्य ही करने होंगे। मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि यह समय आपको नई उपलब्धियों को प्राप्त करने में आपकी काफ़ी सहायता कर सकता है। यह अवधि आपको मिश्रित परिणाम की प्राप्ति करवाएगा। व्यावसायिक और आर्थिक प्रगति एवं सम्मान पाने के लिए आपका समय काफ़ी अनुकूल रहेगा। आप धार्मिक बनेंगे और संघर्षों को करने के बाद आप विजयी भी होंगे। आपको अपने भावों और विचारों के संबंध में आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की आवश्यकता रहेंगे। आप अपने गुस्से पर कंट्रोल करने की विशेष कोशिश अवश्य करें। आपके जीवन में, दाम्पत्य में जीवन में या फिर आपके वैवाहिक जीवन में आपको जिस भी प्रकार की जो भी अड़चनें, जो भी आपकी आर्थिक तंगियां हैं, उनको दूर करने की विशेष कोशिश करें। आप अपने व्यवहार को सुधारने का प्रयास करें। अगर आपका व्यवहार या आपको अपने सद्भाव अगर आपके अच्छे रहें तो आपको आपके जीवन में निश्चित तौर पर सफलता मिलेंगी और आपके व्यवहार के कारण ही आपके रुके पड़े बिगड़े कार्य भी बनने लगेंगे, अन्यथा आपके बने बनाए कार्य भी बिगड़ सकते हैं। ऐसे में आपको थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे। आपको इस समय उधार लेन देन से भी बचने होंगे। आपको अपने सभी कार्यों को विशेष रूप से नगद और अच्छे से करने होंगे। साथ ही सट्टाबाजी में निवेश से भी आपको बचने होंगे। पारिवारिक जीवन भी आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। आप लोगों को पेट से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं या फिर आपके जीवन में आपको कमर दर्द, सर दर्द, पेट दर्द, पीठ दर्द या फिर आपके जोड़ों के दर्द आपको परेशान कर सकते हैं। ऐसे में मीन राशि वाले जातकों को संभल कर रहने होंगे। खास तौर पर हड्डियों और किडनी से संबंधित समस्याओं से जूझ रहे जातकों के लिए यह समय मुश्किल से भरा हो सकता है। ऐसे में आपको थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे। आप अपने हालातों को सुधारने की विशेष कोशिश करें और आप आराम करने की कोशिश करें और वरिष्ठ नागरिकों को जो कि वृद्ध हो चुके हैं उनको किसी भी प्रकार के शादी में, पार्टी में या फिर भावनात्मक भागीदारों और लंबी यात्राओं को करने से परहेज करना चाहिए। आपको इस समय अपने समाज में और अपने परिवार वालों के साथ समय बिताने की विशेष कोशिश करनी चाहिए। मीन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि परिवार के सदस्यों के मध्य में आप अशांति आपके लिए चिंता का विषय हो सकता है। ऐसे में आप अपने परिवार, अपने जीवन में या फिर अपने व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ या फिर आपके स्वास्थ्य में किसी भी प्रकार के कोई भी आप चिंताओं का विषय न बनने दें। सरकार या आपके उच्च अधिकारियों से आपको अच्छे समर्थन की उम्मीद हो सकती है। आपको सरकार के द्वारा चलाई जाने वाली योजनाओं का लाभ भी अच्छे तरीके से प्राप्त हो सकता है, परंतु टैक्स से संबंधित मामलों में आपको सतर्क रहने होंगे। आप अपने संपर्कों के कारण व्यापारिक और व्यावसायिक संदर्भ में महत्वपूर्ण निर्णय ले पाने में काफ़ी सक्षम होंगे। आप अपने प्रयासों से चौतरफा सफलता भी प्राप्त कर सकोगे। आपकी इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी होंगे। आपके परिवार के बुजुर्ग और सभी उपक्रमों से आपको खुशी खुशी काफ़ी मदद मिल सकती है। आप पुराने परिचितों से भी मिल सकेंगे। आप अपने द्वारा किए गए किसी भी निवेश से लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। आपके मन में संतुष्टि और काफ़ी ज़्यादा अपने आप को व्यक्त करने के विशेष प्रयास करने होंगे। यदि आप अपने जीवन साथी की तलाश कर रहे हैं तो यह समय आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आप पारिवारिक सदस्यों को पूरा करने की अवश्य कोशिश करें। आप अपने चतुर्य से आपको अपने कार्य क्षेत्र में काफ़ी अच्छी उम्मीदों की प्राप्ति हो सकती हैं। आपको अपने लक्ष्यों और महत्वाकांक्षाओं की प्राप्ति के लिए प्रगतिशील रहने होंगे। आपको तभी अपने जीवन में जो भी आपके लक्ष्य हैं, जिस भी प्रकार के आप अपने जीवन को सफल बनाना चाहते हैं, उन सभी प्रयासों को आप कर सकोगे। आपको अपने परीक्षण का समय विशेष रूप से प्रयास करने होंगे और यदि आवश्यक ना हो तो चीज़ों से छेड़छाड़ न करें। खान पान का ध्यान रखना आपके लिए शुभ रहेगा। आपको इस अवधि में आर्थिक रूप से आप काफ़ी संपन्न रहेंगे। आपका सम्मान होगा तथा ख्याति बढ़ेंगे। आप हर एक प्रकार के कार्यों को सही तरीके से करने का विशेष प्रयास कर सकते हैं। व्यापार का विस्तार हो सकता है। आपकी मेहनत रंग ला सकती है। आपकी मेहनत का फल भी आपको उचित तरीके से प्राप्त हो सकता है। जीवन साथी के साथ आनंददायी समय बिता सकोगे। परिवार के सदस्यों से आपके संबंध भी काफ़ी अच्छे रहेंगे और आपको जिस प्रकार की आपके जीवन में जो भी कमियां थीं उनको पूरा करने के लिए आप विशेष प्रयास कर सकते हैं, किंतु संतान या उसकी शिक्षा को लेकर आपकी चिंताएं हो सकती हैं। ऐसे में मीन राशि वाले जातकों को सभी प्रकार की चिंताओं से मुक्ति जल्दी ही प्राप्त होने वाला है। प्रेम संबंध आपका काफ़ी सुखद बना रहेगा और स्वास्थ्य भी आपका काफ़ी अच्छा खासा बना रहेगा। यदि आप किसी गंभीर या लाइलाज बीमारियों से काफ़ी लंबे समय से ग्रसित थे तो उनसे भी आपको छुटकारा मिल सकता है। नौकरी पेशा वाले जातकों का कामकाज का बोझ अधिक महसूस हो सकता है। व्यापारी एवं व्यापारी व्यवसायी वर्ग अपने कदम विश्वास के साथ आगे बढ़ा सकते हैं, किंतु आक्रामकता और आपको विशेष रूप से किसी और अनुभवी कार्य से बचने होंगे। आपको पारिवारिक विवादों में भी खुद को दोष देने से भी परहेज करने होंगे। खुद के मनोभावों को व्यक्त करें। आप अपने परिवार, दोस्तों और प्रियजनों के साथ समय बिताने की विशेष कोशिश करें। आपको आपके कार्य क्षेत्र में काफ़ी अच्छे और विशेष प्रकार की नई रणनीतियों के तहत कार्य करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपको पैरों में दर्द की शिकायतें हो सकती हैं। शाम को आपको कोई खुशखबरी प्राप्त हो सकती है तथा शाम को आपके खर्चों में भी बढ़ोतरी देखा जा सकता है। ऐसे में मीन राशि वाले जातकों को अपने खर्चों में विशेष रूप से कंट्रोल करने की जरूरत रहेंगी। आप कार्यस्थल पर अपने प्रयासों का उचित परिणाम भी प्राप्त कर सकते हैं। आप जिस प्रकार का प्रयास कर रहे हैं, जो भी आपके जीवन में दिक्कतें हैं, उनको आप काफ़ी ज़्यादा संकल्प कर सकते हैं। आपकी सफलता और प्रगति योगदान करेंगी और पारिवारिक जीवन भी आपका सुखमय और आनंददायक रहेगा। प्रेमियों के मध्य में कुछ मनमुटाव हो सकता है। आप भौतिक वस्तुओं की प्राप्ति करने में काफ़ी सक्षम रहेंगे। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। नमस्कार दोस्तों।